नमस्कार साथिव जैसा कि आप सभी को पता है वर्तमान में हमारे देश केब में क्या हाला आते हैं करोना वाइरस के वज़े से सभी शिक्षन संस्थाइं बंद है शिक्षन संस्थाइं बंद होने के साथ साथी नीजी स्कूल के जो शिक्षक गण है उनको भी बहुत परिशानियों का सामना पढ़ रहा है उसी विशे को लेकर मुझे आज एक पहुत ही अच्छी कवीता पढ़ने को मिली जो मैं आपके सामने पिश कर रही है शिक्षक का दर आज भूल बैठा है जमाना हमें जिनके बच्चों की इफाज़त किया करते थे उनके बच्चों के सपनों को अपना कर उन्हें पूरा करके जनाब हम शिक्षक ही लगा करते थे जब आपका बच्चा स्कूल में आया करता था बेफिक्र होकर आप घरों को जाया करते थे स्कूल भी एक घर होता है ऐसा बच्चों को आप ही समझाया करते थे जितनी बार भी आपके बच्चों ने गलती की अपना समझ कर सहारा उसे हम ने दिया था जितनी बार उसने जीत हासिल की थी उतनी ही बार हमने ही उसका आतम विश्वास बढ़ाया था याद है वो दिन याद है वो दिन जब आप बच्चों की मीटिंग में बाते किया करते थे तब हम आपस में परिवार की तरह ही तो बैठा करते थे अपने पन का बच्चों के प्रतिहम इजहार किया करते थे और हर समय शिक्षक आपको साथ दिया करते थे स्कूल के दरवाजे हमेशा थे आपके लिए खुले जब भी बच्चों को आपके कोई चिंता सताते थी उसकी चिंदा का समाधान करने हम शिक्षक ही तो लग जाते थे लेकिन आज लेकिन आज इस रिस्ते में ये दरार कैसे आ गई खुले आस्मान में ये बादल कैसे चा गई विपत्ती तो हम सब पर एक ही थी ना तो फिर ये रास्तों में बदलाव क्यों आ गई आपने तो हम से है किया किनारा नो स्कूल नो फीस का दिया है नारा लेकिन हम किनारा करने वालों में नहीं जनाब क्योंकि हम शिक्षक हैं हम शिक्षक हैं भविश्य बनाते हैं बेगाड़ते नहीं करतवे पत्से शिक्षक नहीं हटेंगे क्योंकि जिम्मेदारी हमारी थोड़ी जादा है क्योंकि जिम्मेदारी हमारी थोड़ी जादा है हम आपको एक दिन ये बात जरूर समझा देंगे जब ये बात आपके बच्चों का जब ये साल आपके बच्चों का हम बचा कर दिखाएंगे बचा कर दिखाएंगे धन्यवाद